आज हम देखेंगे HFNO machine. ये कंपनी है इंस्पायर्ड की। तो हम हम देखेंगे इसमें क्या क्या है, किस तरह से हम इसको उपयोग कर सकते हैं और क्या क्या इसमें खूबियां हैं। ये सामने एक वाटर चैम्बर है जिसमें पानी इकट्ठा होता है और पीछे से ऑक्सीजन की एक ट्यूब लगी रहती है। और ये जो ग्रीन बटन जो आप दिख रहा है, तो जब भी आप इसको पावर कनेक्ट करेंगे तो ये ब्लिंक होगा, मतलब पावर लग चुका है। बार बार ब्लिंक कर रहा है मतलब पावर लगा हुआ है, पर मशीन ऑन नहीं है। अब जैसे ही ऑन का स्विच हम दबाएंगे तो इसमें सब मॉडल नंबर, सीरियल नंबर लिख के आएगा और उसके बाद ये चालू हो जाएगा। ये overview लुक है जब हम लोग ने वाटर चैम्बर लगाया नहीं है, तो जस्ट वाटर चैम्बर बाहर निकला हुआ है, हम एक्सेसरीज निकाल के रखे हैं, तब का एक व्यू पिक्चर आप देख लीजिए कैसा कैसा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि दो प्रोब्स लगे हुए हैं पीछे में। ये एक overview हो गया पूरा सेटअप का, क्या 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 चीज़ें हैं। ऑक्सीजन इसमें लगेगा और ये जो फ्लो मीटर है वो भी आपको ध्यान रखना है कि आप कितना O2 flow रख रहे हैं। ये थोड़ा सा ज़्यादा फ्लो देता है नॉर्मल फ्लो मीटर से। जो नीचे जो आप प्लेट देख रहे हैं ये हीटर हो जाता है, इसमें हीटिंग इफेक्ट होता है जिसके कारण वाटर चैम्बर का जो पानी है वो वाष्प में बदल जाता है। अब जब हम वाटर चैम्बर को लगाएंगे तो मशीन में दो गाइड दिया हुआ है, ये देख सकते हैं राइट और लेफ्ट में, दाएं और बाएं तरफ। तो इसको एक साधते हुए आप इसको अंदर की तरफ धकेल देंगे तो ये लग जाएगा। वाटर चैम्बर में के साथ एक स्पाइक दिया रहेगा जो आपको टू लीटर्स का स्टराइल वाटर के अंदर इंसर्ट करना पड़ेगा, जहाँ से पानी आता रहेगा इसके अंदर। अब ये ट्यूबिंग ऊपर का पोर्शन हम यहाँ पर अटैच करेंगे। ब्रीदिंग सर्किट लगाने के बाद हमको प्रोब्स लगाने होंगे। ये ऊपर में जो नॉच है ये आपको मैच करके आपको लगाना पड़ेगा, ब्लू का ब्लू में, रेड का रेड में। ये ऊपर में आप देखिए एक नॉच है, उसको हम लोग सही तरीके से लगा देना है। अब आप देख सकते हैं पूरा ब्रीदिंग सर्किट और ये नीचे रखा हुआ स्पाइक जो वाटर बैग में लगेगा और ये नेसल क्रैनुला का एंड जो कि नोस्ट्रिल्स पे लगेगा। क्रैनुला का पोजीशन एक बार देख लेंगे कि सब अच्छे से है कि एक बार इंस्पेक्ट करने के बाद लॉन्ग प्रेस करने से HFNC, HFNO चालू हो जाएगा। ये देखिए, अगर ये मशीन आप पहली बार स्टार्ट कर रहे हैं, पहली बार शुरू कर रहे हैं, तो उसमें डेट और टाइम सेट करने के लिए आपको बोला बोला जाएगा। अभी ये जो मेन स्क्रीन देख रहे हैं ये इनएक्टिव है और आप कोई भी पैरामीटर चेंज नहीं कर सकते हैं। इसको एक्टिव करने के लिए ये बड़े बटन को दबा कर रखना पड़ेगा। तो ये जो लॉक दिख रहा है आपको, ये प्रेस करने के बाद अनलॉक हो जाएगा। तो ये अनलॉक होता है, आपको मोड सेलेक्ट करने के लिए बोला जाएगा। ये देखिए एडल्ट या पीडियाट्रिक, जो ग्रीन है वो सिलेक्टेड है, येलो है मतलब आप चेंज कर सकते हैं, सिलेक्शन बटन उस पर है। ये देखिए येलो में आप चेंज कर सकते हैं कौन सा चाहिए आपको। फिर जो कंफर्म करेंगे वो ग्रीन हो जाएगा।
इसके बाद जब हम O2 पे जाते हैं तो यहाँ पर हायर लिमिट और लोअर लिमिट ये दो आपको दिख जाएंगे। तो हमको ये सेट करना है कि हायर लिमिट कितना रखना है और लोअर लिमिट कितना रखना है। उस हिसाब उसके अगर ऊपर या नीचे जाता है तो मशीन आपको अलार्म देगा। ये देखिए ग्रीन में है मतलब वो सिलेक्टेड है। अगर ये नॉब को हम लोग प्रेस कर दिए तो ये येलो में हो जाएगा और हम पैरामीटर्स चेंज कर सके वापस सिलेक्ट कर सकते हैं। ऐसे ही अपर या लोअर लिमिट आपको चाहे तो आप चेंज कर सकते हैं। अभी ऑक्सीजन के बाद नीचे फ्लो में आते हैं। अगर आपको फ्लो चेंज करना है, लीटर्स पर मिनट चेंज करना है, तो इसके लिए आपको दो चीज़ें सेट करनी पड़ेंगी, एक तो फ्लो मीटर और दूसरा मशीन की वैल्यूज़। कंपनी का एक चार्ट आता है जो हम लोग अभी देखेंगे। ये देखिए लीटर्स पर मिनट ये ऊपर में जा रहा है, कितना आप मशीन में सेट करेंगे। और दूसरा है O2 flow. अब O2 का फ्लो आप कितना दे रहे हैं फ्लो मीटर में। मशीन और फ्लो मीटर दोनों में ही आपको वैल्यू सेट करना पड़ेगा, तब आपको रिजल्ट रिजल्ट मिलेगा। सपोज 63 आपको सेट करना है तो आप फ्लो मीटर में इसको 8 लीटर सेट करेंगे और जो मशीन में है, है ना, 8 लीटर फ्लो में आप फ्लो मीटर में सेट करेंगे और मशीन में आप 15 लीटर्स का सेट करेंगे। ये देखिए मशीन में 15 लीटर्स का सेट करना पड़ेगा आपको। जैसे बताया था एक बार उसको प्रेस करना है तो जैसे ही येलो में आ जाएगा आप उसको चेंज कर सकते हैं वैल्यूज़ को। फिर दबाने के बाद ग्रीन हो गया तो कंफर्म हो जाएगा। ये हमने 8 लीटर्स पे सेट कर दिया। अगर हमें टेम्परेचर सेट करना है तो हम ये इसको 31 से 37 के बीच में हम सेट कर सकते हैं एडल्ट के लिए, एडल्ट पेशेंट के लिए। अब राइट में एक बटन दिखेगा प्ले का, तो आप इसको जैसे ही दबाएंगे तो ये मशीन स्टार्ट हो जाएगा। ये सेट वैल्यूज़ के साथ मशीन अपने आप को रन करेगा। ये स्टार्ट हो गया। जब ये मशीन को आप शुरू करते हैं तो ये लगभग 5 मिनट का समय लेता है टेम्परेचर रीच करने के लिए, जितना आपने सेट किया है। फिर ये नेसल का एंड से आपको एयर का फ्लो मिल जाएगा। अगर ये फंक्शन को आपको रोकना है, स्टॉप करना है, तो प्ले स्टॉप का जो बटन है इसको आपको दबाना पड़ेगा। फिर आप सिलेक्ट कर सकते हैं यस नो, फिर एक बार दबा के आप अनलॉक कर सकते हैं। फिर आपको जैसे कुछ सेटिंग्स देखना है तो आप ये स्पैनर का सिंबल इसको प्रेस करें तो टाइम, हिस्ट्री, लैंग्वेज, इन्फो और वॉल्यूम को आप चेंज कर सकते हैं। हिस्ट्री में जाएंगे तो आपको इवेंट्स और अलार्म हिस्ट्री दोनों मिल जाएंगे। ये स्क्रॉल करके ऊपर लेके जाएंगे इवेंट्स पे तो आपको सारे इवेंट्स यहाँ पर दिख जाएंगे। आप जैसे जैसे स्क्रॉल डाउन करेंगे आपको ग्रीन बटन जहाँ पे दिखेगा वो सिलेक्शन का है। फिर उसको आप जैसे वापस प्रेस कर रहे हैं तो नीचे की चीज़ें आपको दिख जाएगा। और आप ये बैक लेंगे तो अलार्म हिस्ट्री में आप देखिए, ये अलार्म हिस्ट्री आपको भी मिल जाएगी यहाँ पर।
देखने के बाद जैसे हम बैक किए, फिर इसके बाद यहाँ से हम वॉल्यूम सेट कर सकते हैं, कितना लाउडनेस आपको रखना है, यहाँ से कम या ज़्यादा हम कर सकते हैं। फिर लैंग्वेज आता है, आप यहाँ से लैंग्वेज चेंज कर सकते हैं अगर आप चाहते हैं तो। और टाइम से आप टाइम, डेट ये सब एडजस्ट कर सकते हैं। फिर ये बैक का दबा बटन दबाएंगे तो आप पीछे के मेन्यू में चले जाएंगे। मशीन के लेफ़्ट साइड में एक एसडी कार्ड मिलेगा आपको। ये फ्लैप के नीचे आप देख सकते हैं एसडी कार्ड है। यहाँ पर पूरा जो लॉग्स है वो इसमें सेव होता है। अगर आपको वाटर चैम्बर निकालना है तो ये जो सामने का ग्रे पोर्शन दिख रहा है आपको, इसको दबाना पड़ेगा। मशीन ऑफ होनी चाहिए, ये इसको आप दबाना पड़ेगा। फिर इसको आप खींच लीजिए अपने तरफ, तो ये धीरे से निकालेंगे, निकल जाएगा।